आज मैं आपके साथ अपने घर में बनने वाली beanskisabji की recipe शेयर करूंगी। ये सब्ज़ी मेरे घर में सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद है, उम्मीद है आपको भी पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की recipe शुरू करते हैं। सब्जी बनाने के लिए हाफ के जी beans को तीन से चार पानी में अच्छे से वॉश करके लिया है। अब हम beans की कटिंग करेंगे। सबसे पहले beans के जो डंठल है इन्हें हटा लेंगे और इस तरीके से हमने beans को काट लेना है। सारी beans को हम इसी तरीके से काट के ना तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो beans है कट चुकी है। तो चलिए अब हम तड़के की तैयारियां करते हैं। तड़का लगाने के लिए एक कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच जितना सरसों का तेल ऐड करेंगे और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो देखिए हमारा जो तेल है अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे, एक Sukhi lal mirch भी डाल देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ज़ीरा बहुत ही बढ़िया से तड़क चुका है। अब हम इसमें Onion ऐड करेंगे। दो मीडियम साइज़ की Onion को चॉप करके लिया है और Onion को भी हमने चलाते हुए मीडियम हाई फ्लेम पे तब तक पकाना है जब तक कि ये हल्की सी सुनहरी ना हो जाए। तो देखिए हमारी जो Onion है हल्की सी सुनहरी हो चुकी है, आप देख सकते हो। अब हम इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को मैंने दरदरा सा कूट के लिया है। इस तरीके से इसका फ्लेवर सब्जी में बहुत ही बढ़िया आता है। तो इसे भी हमने एक से दो मिनट चलाते हुए पका लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को भी मैंने यहाँ पे दो मिनट बढ़िया से पका लिया है। इसका कच्चापन इससे निकल चुका है। तो अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच Kashmiri lal mirch powder ऐड करके अच्छे से हमने मसालों को मिक्स कर लेना है और इसे हल्का सा भून लेंगे ताकि इनका कच्चा फ्लेवर इनसे निकल जाए। तो देखिए मसालों की भुनाई मैंने यहाँ पे बहुत ही बढ़िया से कर ली है। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को चॉप करके लिया है और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। नमक को भी टमाटर के साथ अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच जितना पानी ऐड करेंगे और इसे भी हम यहाँ पे मिला लेते हैं और मिलाने के बाद कवर करके चार मिनट मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे जब तक कि हमारे टमाटर अच्छे से पक नहीं जाते। चार मिनट के बाद ढक्कन को हटा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे जो टमाटर है बहुत ही बढ़िया से पक चुके हैं, ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। दो मिनट इन्हें चलाते हुए हमने और पका लेना है।
तो देखिए दो मिनट पकाने के बाद हमारे टमाटर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें beans ऐड करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक साथ में ही मैंने यहाँ पे सारी beans ऐड कर ली है और beans को अब हम मसालों के साथ अच्छे से ना मिक्स कर लेते हैं। तो हमने इसमें जो लाल मिर्च डाली थी ना, इसे हम इसमें से निकाल देंगे, लास्ट में गार्निशिंग में यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने मसाले के साथ beans को अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद अब हम इसे कवर करके लो मीडियम फ्लेम पे लगभग 10 मिनट, यानी कि जब तक सब्जी अच्छे से पक ना जाए, पकने देंगे। और बीच-बीच में हम ढक्कन हटा के इसे चलाते रहेंगे ताकि हमारी जो सब्जी है ना ये तले में ना लगे और अच्छे से पक जाए। तो इस सब्जी में हम पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। बिना पानी के स्टीम में यानी कि भाप में ही हमने सब्जी को बनाना है। इस तरीके से जब आप beanskisabji बनाएंगे तो आपकी सब्जी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो देखिए मिक्स करने के बाद फिर से कवर कर लेंगे और सब्जी को हमने अच्छे से ना पकने देना है। और देखिए लगभग 10 मिनट के बाद ढक्कन को हटा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्जी बिल्कुल बढ़िया से पक चुकी है। इसे मैंने लो मीडियम फ्लेम पे लगभग 10 मिनट पकाया है और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद अब हम सब्जी में आधी छोटी चम्मच Garam masala ऐड करेंगे और गरम मसाले को भी हमने सब्जी में ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। इससे सब्जी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा, तो ज़रूर डालें। और मिक्स करने के बाद 2 मिनट कवर करके हमने सब्जी को फिर से कुक करना है। 2 मिनट के बाद ढक्कन को हटा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी beanskisabji बनके बिल्कुल रेडी है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। मेरे इस तरीके से आप ये सब्जी एक बार ज़रूर ट्राई करें। यकीन मानिए ये सब्जी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको सब्जी सर्व करके दिखाती हूँ। आप इस सब्जी को गर्मा-गर्म रोटियों के साथ, पूरी के साथ, पराठे के साथ कैसे भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगती है और लाल मिर्च के साथ गार्निश करेंगे। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करें। recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक नई recipe में, तब तक के लिए take care and bye bye friends.